भारतीय पहलवानों और कुश्ती संघ के बीच चल रहे विवाद की जो थमने का नाम नहीं ले रहा है। इस बीच रविवार को खेल मंत्रालय ने कुश्ती संघ के चुनाव को रद्द कर दिया और नवनियुक्त अध्यक्ष संजय सिंह को भी सस्पेंड कर दिया। बीजेपी सांसद Brijbhushan शरण सिंह आज गृह मंत्री Amit Shah से मुलाकात करेंगे। कल उन्होंने जेपी नड्डा से मुलाकात की थी, तो आज इस खबर पर नजर बनी रहेगी कि Brijbhushan Singh Amit Shah से मिलते हैं तो क्या कुछ फैसला इस पर होता है, कोई रास्ता निकलता है। सरकार का कहना है कि ये चुनाव नियमों के खिलाफ है। अध्यक्ष पद से सस्पेंड होने के बाद संजय सिंह ने कहा कि वो इस संबंध में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और खेल मंत्री अनुराग ठाकुर से बात करेंगे। आपको बता दें कि मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक संजय सिंह ने यह भी बताया कि जो पहले इस खेल को अपना रहे हैं उनका भविष्य बर्बाद हो रहा है। वहीं जल्दबाजी में जूनियर राष्ट्रीय टूर्नामेंट की घोषणा करने को लेकर बीजेपी सांसद बृजभूषण सिंह ने कहा कि गोंडा को खेलों के आयोजन के लिए इसलिए चुना गया था क्योंकि कोई अन्य महासंघ इतने कम समय में टूर्नामेंट आयोजित करने के लिए सहमत नहीं था। फेडरेशन के रद्द होने पर sakshi malik ने कहा कि उन्हें मीडिया के जरिए यह जानकारी मिली है, इस बारे में उन्हें लिखित में कुछ भी नहीं मिला है। इस बीच पद्मश्री अवार्ड लौटाने वाले bajrang punia ने कहा कि वो अब तक अपना पुरस्कार वापस तब तक अपना पुरस्कार वापस नहीं लेंगे जब तक उन्हें इंसाफ नहीं मिल जाता। bajrang punia ने कहा कि मैं पद्मश्री वापस नहीं लूंगा, न्याय मिलने के बाद ही मैं इसके बारे में सोचूंगा। कोई भी पुरस्कार हमारी बहनों के सम्मान से बड़ा नहीं है। इससे पहले संजय सिंह ने न्यूज एजेंसी एएनआई से बात करते हुए कहा कि बृजभूषण सिंह और sakshi malik दोनों रिटायर हो गए हैं, ऐसे में उन्हें चाहिए कि वो कुश्ती संघ को शांति के साथ काम करने दें। फिलहाल खेल मंत्रालय ने इंडियन ओलंपिक संघ को खत लिखकर 24 घंटे के भीतर एक एडहॉक कमेटी बनाने के लिए कहा ताकि कुश्ती फेडरेशन को चलाया जा सके। इस समिति में तीन सदस्यीय पैनल होगा जिसमें एक महिला भी शामिल होगी। हाल में कुश्ती संघ के लिए चुनाव में बृजभूषण सिंह के करीबी संजय सिंह WFI के अध्यक्ष चुन लिए गए थे। संजय सिंह ने इस चुनाव में अनीता सिंह श्योराण को मात दी थी। संजय के चुनाव जीतने के बाद पहलवान sakshi malik ने रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया था, जबकि बजरंग ने सरकार को अपने पद्मश्री अवार्ड वापस कर दिया था। संजय सिंह के WFI के अध्यक्ष बनने के बाद संघ में संघ ने जूनियर राष्ट्रीय कुश्ती प्रतियोगिता को यूपी के गोंडा में आयोजित करने का फैसला किया था और इस फैसले को लेकर पहलवान sakshi malik ने सवाल उठाए थे। इसके बाद सरकार ने WFI को रद्द कर दिया। खेल मंत्रालय ने कहा कि जूनियर राष्ट्रीय कुश्ती प्रतियोगिता को आयोजित करने के फैसले में WFI के संविधान के प्रावधानों का पालन नहीं किया गया था। ये फैसला WFI के प्रावधानों और नेशनल स्पोर्ट्स डेवलपमेंट कोड का उल्लंघन है। इस फैसले में नए अध्यक्ष की मनमानी दिखाई देती है जो कि सिद्धांतों के खिलाफ है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।